असलाम वालेकुम प्यारी बच्चों, आप अपने माहुल में बहुत सी चीजों को देखते हैं, इन में से कुछ चीजें जानदार होती हैं और कुछ चीजें बेजान होती हैं, जानदारों में नपतात और हैवनात का शुमार होता हैं और बेजानदार में मकान, मोटर, साइकल, टेबल, कुरसी वगरा का होता हैं, हैवनात में इंसान और जानवर का शमार होता है हैवनात तिन किस्म के होते है जमीन पर रहने वाले, आसमान में ओने वाले और पानी में तैरने वाले जमीन पर रहने वाले जानदार जैसे गाय, बैल, बकरी, भैस वगरा और पानी में रहने वाली मगरमाच, मचली वगरा इनको आभी जानदार भी कहते है आसमान में ओने वाले जानदार को हम परिंदे कहते है परिंदे अपने परो की मदद से उरते है इन में से कुछ परिंदे ऐसे होते है जो जमीन पर भी रहते है जैसे मुर्गी और बतक तो प्यारे बच्चों आज हम जमाच चारूं की दर्सी किताब का सबक नमबर 11 परिंदों की दुनिया इस सबक को पढ़ेंगे